नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो वक्त हो गया है सुबह की ताज़ा बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। चीन को एक और झटका देने की तैयारी, pm modi ने युवाओं को दिया ऐप बनाने का चैलेंज। जी हां, चीन के 59 ऐप्स को बैन करके प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने चीन को बड़ा झटका दिया है। गलवान घाटी में दोनों देशों के सैनिकों के बीच हुए झड़प के बाद सरकार चीन पर डिजिटल स्ट्राइक कर चुकी है। इन सब के बीच प्रधानमंत्री modi अब ऐप के मामले में भारत को आत्मनिर्भर बनाने में जुट गए हैं। उन्होंने कहा कि वह Atmanirbhar Bharat app innovation challenge launch करने जा रहे हैं। pm modi ने कहा कि हमारे युवा आगे आएं और ट्विटर, फेसबुक और टिकटॉक जैसे भारतीय ऐप बनाएं, मैं भी इन्हें ज्वाइन करूंगा। pm modi ने ट्वीट किया कि आज मेक इन इंडिया ऐप बनाने के लिए तकनीकी और स्टार्टअप कम्युनिटी के बीच अपार उत्साह है, इसीलिए हम मिलकर इनोवेशन चैलेंज शुरू करने जा रहे हैं। pm modi ने आगे कहा कि अगर आपके पास ऐसा कोई प्रोडक्ट है या फिर आपको लगता है कि कुछ अच्छा करने का दृष्टिकोण और क्षमता है तो टेक कम्युनिटी के साथ जुड़ जाइए। लाल टमाटर देखकर छूटने लगे पसीने, दिल्ली एनसीआर में भाव 80 रुपये प्रति किलो तक पहुंचा। जी हां, मानसून की बारिश से जहां एक ओर गर्मी और उमस से राहत मिली तो वहीं दूसरी ओर महंगे टमाटर से लोगों के पसीने छूटने लगे हैं। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और एनसीआर में टमाटर का भाव 80 रुपये प्रति किलो तक पहुंच गया है। थोक व्यापारियों और सब्जी विक्रेताओं का कहना है कि उत्पादक राज्यों में बारिश से फसल खराब होने से टमाटर की आवक घटी है, जिसके कारण कीमतों में यह तेजी आई है। अगले सप्ताह से टमाटर की नई फसल आने पर कीमतों में गिरावट आने की भी उम्मीद जताई जा रही है। उपभोक्ता मामले विभाग के मुताबिक दिल्ली में पिछले 7 दिनों के दौरान टमाटर के खुदरा भाव में 58% तक का इजाफा हुआ है। 26 जून को दिल्ली में टमाटर का खुदरा मूल्य 34 रुपये किलो था, जो कि 3 जुलाई को बढ़कर 58 रुपये प्रति किलो तक पहुंच गया। सरकारी आंकड़ों में भले ही यह वृद्धि 58% है, लेकिन वास्तव में यह वृद्धि 100% से भी अधिक है। दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद और गुरुग्राम के कुछ इलाकों में टमाटर का खुदरा मूल्य 70 से 80 रुपये प्रति किलो है। अलग अलग स्थानों पर टमाटर की कीमतों में अंतर आंशिक रूप से उसकी किस्म में अंतर होने के कारण भी है। बदल गया एसबीआई एटीएम से कैश निकालने का नियम, अब ओटीपी की होगी ज़रूरत, जानिए इस बारे में सब कुछ। जी हां, रात के समय में एटीएम फ्रॉड से बचने के लिए देश के सबसे बड़े बैंक यानी भारतीय स्टेट बैंक अपने ग्राहकों को ओटीपी आधारित एटीएम विड्रॉल की सुविधा देता है। एसबीआई की इस सुविधा को 1 जनवरी 2020 से लागू किया गया है, जिसके तहत रात को 8 बजे से लेकर सुबह के 8 बजे तक एसबीआई एटीएम से कैश निकालते समय ओटीपी की ज़रूरत होगी। इस सुविधा को लॉन्च करने के साथ ही एसबीआई ने इस बारे में अपने ग्राहकों को जानकारी दी थी।
एक बार फिर एसबीआई ने फ्रॉड से बचने के लिए ग्राहकों को इस सुविधा के बारे में बताया है। एसबीआई के इस ओटीपी बेस्ड विड्रॉल फैसिलिटी के तहत कोई भी एसबीआई ग्राहक रात के 8 बजे से सुबह 8 बजे तक अगर 10,000 रुपये या इससे ज़्यादा कैश निकाल रहा है तो उनके लिए ओटीपी की ज़रूरत पड़ेगी। बिना ओटीपी के वो 10,000 रुपये या इससे ज़्यादा की रकम नहीं निकाल सकते हैं। एसबीआई ने कहा कि यह सुविधा केवल भारतीय स्टेट बैंक के एटीएम पर ही उपलब्ध है। हालांकि एसबीआई ने यह भी कहा है कि इस तरह समय में अगर कोई एसबीआई कस्टमर किसी अन्य बैंक के एटीएम से कैश निकालता है तो उन्हें ओटीपी नहीं भेजा जाएगा। चीन को करारा जवाब देने के लिए हीरो साइकिल्स ने लिया बड़ा फैसला, नहीं करेगा 900 करोड़ रुपए का बिजनेस। जी हां, चीन पर निर्भरता कम करने के लिए United Cycles Parts and Manufacturers Association को तकनीकी मदद करने के बाद हीरो साइकिल्स के प्रबंध निदेशक व चेयरमैन पंकज मुंजल ने एक नया ऐलान किया है। पंकज मुंजल ने कहा कि उन्होंने चीन के साथ 900 करोड़ रुपए के ट्रेड को कैंसिल कर दिया है। उन्होंने कहा कि आगामी 3 महीनों में हमें चीन के साथ 900 करोड़ रुपए का कारोबार करना था, लेकिन हमने इस प्लान को कैंसिल कर दिया है। अब तक Hero cycles high end bicycles के पार्ट्स और साइकिल्स को आयात भी करती थी। ये high end bicycles professionals bikers और रिक्रिएशन एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल की जाती थी। आपको बता दें कि इन साइकिल्स की कीमत करीब 15,000 रुपये से लेकर 7 लाख रुपए तक की होती है। यूपी में जंगल राज पर कांग्रेस चलाएगी अभियान, प्रियंका गांधी ने कहा सत्ता संरक्षण ने अपराधियों का मनोबल बढ़ाया। जी हां, यूपी की बिगड़ती हुई कानून व्यवस्था को लेकर कांग्रेस अभियान चलाएगी। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने यूपी कांग्रेस के नेताओं के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग बैठक की और यह निर्देश दिया है। सोशल मीडिया के जरिए ऑनलाइन अभियान चलाया जाएगा। इसके साथ ही कांग्रेस आपराधिक समस्याओं से जुड़ी हुई आम लोगों की शिकायतों को इकट्ठा कर राज्यपाल और मानवाधिकार आयोग को सौंपेगी। कानपुर में 8 पुलिसकर्मियों की जान जाने के बाद कांग्रेस की रणनीतियों को तय करने के लिए आयोजित बैठक में प्रियंका गांधी ने योगी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश में जंगल राज है और अपराधियों को सत्ता का संरक्षण हासिल है। प्रियंका गांधी ने कहा कि यूपी में जंगल राज है, पुलिस भी सुरक्षित नहीं है, अपराधियों, सत्ताधारी नेताओं और अधिकारियों के बीच गठजोड़ है, प्रदेश की कानून व्यवस्था ध्वस्त हो गई है। योगी सरकार पर आरोप लगाते हुए प्रियंका गांधी ने कहा कि सत्ता संरक्षण ने अपराधियों का मनोबल बढ़ाया है। पंजाब नेशनल बैंक ने किया बड़ा ऐलान, सीनियर सिटीजन को मिलेंगी ये खास सुविधाएं। जी हां, देश के दूसरे सबसे बड़े सरकारी बैंक पंजाब नेशनल बैंक ने अपने सीनियर सिटीजन ग्राहकों के लिए बड़ा ऐलान किया है। बैंक पीएनबी पाठशाला के द्वारा आए दिन कस्टमरों को हो रही परेशानी के समाधान या नई स्कीम की जानकारी देता रहता है। इस बार बैंक ने ट्वीट कर वरिष्ठ नागरिक ग्राहकों को दी जाने वाली विशेष लाभों या सुविधाओं के बारे में बताया है। पीएनबी ने वरिष्ठ नागरिकों की ज़रूरतों और उनके स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए कम ब्याज दरों पर इंस्टेंट पर्सनल लोन देने के लिए स्पेशल लोन स्कीम शुरू की है।
इस स्कीम का मुख्य उद्देश्य वरिष्ठ नागरिक के जीवन की रक्षा करना है, क्योंकि कई बार पैसों की दिक्कत के चलते सही समय पर इलाज नहीं मिल पाने से लोगों की जीवन मुश्किल में पड़ जाती है। सीनियर सिटीजन को मिलेंगे अन्य ये लाभ। एफडी यानी फिक्स्ड डिपॉजिट पर 0.5% ब्याज दर मिलेगी अधिक। रिटायरमेंट के बाद कस्टमर जहां भी रहेगा उसका अकाउंट उस स्थान पर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। चेक का कलेक्शन निःशुल्क किया जाएगा। सभी प्रकार के ट्रांसफ़र पर 50% की रियायत दी जाएगी। 15,000 रुपये तक किसी भी बाहरी चेक को तुरंत क्रेडिट कर दिया जाएगा। केंद्र सरकार, राज्य सरकार और सशस्त्र बल से रिटायर्ड पेंशनरों को पेंशन बिल और चेक में छूट। वरिष्ठ नागरिकों के लिए कई आकर्षक पासबुक जिसमें ये सुविधाएं उपलब्ध हैं। Free nomination facility. Kapil Sibal ने pm modi को दिलाई राजधर्म की याद, कहा चीन से आंख में आंख डालकर बोलिए। जी हां, कांग्रेस ने pm नरेंद्र modi के लद्दाख दौरे को लेकर हमला बोला है। कांग्रेस ने कहा कि चीन से लगी हुई सीमा पर स्थिति गंभीर है। कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल ने pm नरेंद्र modi पर तंज भरे अंदाज में हमला बोला। कपिल सिब्बल ने कहा कि 2014 तक नरेंद्र modi कहते थे कि अगर वो सत्ता में आए तो चीन से लाल आंखें दिखाकर बात करेंगे। पूर्व केंद्रीय मंत्री कपिल सिब्बल ने कहा कि pm नरेंद्र modi सुहाने सफर और हंसी मौसम के सपने दिखाते गए, लेकिन अब न तो सुहाना सफर है और न ही मौसम हंसी है, और 2020 तक पहुंचते पहुंचते हमें डर है कि हम खो न जाएं कहीं। pm modi और बीजेपी को पुरानी बातें याद दिलाते हुए उन्होंने कहा कि यूपीए शासन के दौरान जब चीन ने लद्दाख में कब्जे की कोशिश की थी तो modi कहते थे कि हम उन्हें लाल आंखें दिखाएं। उन्होंने कहा कि सरहद पर स्थिति बहुत गंभीर है। महाराष्ट्र के कर्मचारियों की सैलरी के पैसे नहीं, लेकिन मंत्रियों के लिए लग्जरी कारों का ऑर्डर। जी हां, इस बढ़ती बीमारी के चलते लगे हुए लॉकडाउन का असर केंद्र सरकार के साथ राज्यों के राजस्व पर भी पड़ा है। कई राज्य सरकारों ने टैक्स कलेक्शन न हो पाने की वजह से कर्मचारियों की सैलरी न दे पाने की बात तक कही है। इनमें महाराष्ट्र सरकार भी शामिल है। हालांकि इस बीच खजाना खाली होने का दावा करने वाली उद्धव ठाकरे की सरकार ने मंत्रियों और अफसरों के लिए 6 लग्जरी कारों को खरीदने का ऑर्डर दे दिया है। इन कारों के लिए 1.37 करोड़ रुपए सैंक्शन किए गए हैं। जिन मंत्रियों और अफसरों के लिए यह कारें खरीदी जा रही हैं उनमें खेल और शिक्षा विभाग शामिल है। बताया गया है कि प्रत्येक कार के लिए 22.8 लाख रुपए मुहैया कराए गए हैं। इसके लिए खुद वित्त विभाग और मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने हरी झंडी दिखाई है। आपको बता दें कि 2 दिन पहले ही महाराष्ट्र सरकार में कैबिनेट मंत्री विजय वडेट्टीवार ने कहा कि महाराष्ट्र के पास राज्य कर्मचारियों की तनख्वाह देने के लिए भी अब लोन लेना पड़ेगा। उन्होंने कहा था कि सिर्फ 3-4 विभागों को छोड़कर बाकी सभी की तनख्वाह काटी जाएगी। आपको बता दें कि वडेट्टीवार ने राज्य में फंड्स की कमी के लिए केंद्र सरकार को जिम्मेदार ठहराया था। हालांकि उन्होंने इस बीमारी से निपटने के लिए राज्य के पास पूरे फंड्स होने की बात कही थी।
अब हम अगले 24 घंटों के दौरान देश भर के संभावित मौसम पूर्वानुमान के बारे में बता रहे हैं। अगले 24 घंटों के दौरान उत्तरी कोंकण, गोवा और दक्षिणी गुजरात में मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। दक्षिणी कोंकण, गोवा, तटीय कर्नाटक और उत्तरी केरल में भी मध्यम से भारी बारिश के आसार हैं। छत्तीसगढ़, दक्षिण और दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों, पूर्वोत्तर भारत, तटीय आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में हल्की से मध्यम वर्षा के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। बिहार में भी तेज बारिश हो सकती है। तमिलनाडु, रायलसीमा, आंतरिक कर्नाटक, विदर्भ, मराठवाड़ा, मध्य प्रदेश के शेष भागों, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, शेष गुजरात, उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, पूर्वी राजस्थान और पश्चिमी हिमालय में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। आज का माइंड क्विज क्वेश्चन आ चुका है, आईआईटी का पूरा नाम क्या है? आप इस सवाल का जवाब जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। और अगर आपने अभी तक GOV News को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि देश दुनिया की आप सारी खबरों से रह सके अपडेट। तो मिलते हैं दोपहर और दिन भर की खबरों के साथ, अभी के लिए धन्यवाद।